पाठ च्छ वाइरल इन्फेक्शन गुणवंत शाह साहित्य प्रकार निबंध मित्रो तंदुरस्ती माटे स्वास्त्य शब्द वपराये छे तेनो अर्थ पोता नामा जेस ठाईी छे ते वो ठाई आपने पोता नामाथी निकडी जईये छिये त्यारे शरीर मा रोग पोतानों स्थान जमावे छे एक रिते रोग आपणने शरीर नुँ भान करावे छे माथूं दुखे त्यारे खबर पड़े के माथूं छे ए पहला आपनों ध्यान त्यां जतू नथी बीमार थाईये त्यारे तो शरीर नुँ ध्यान राखिये छे पण बिमारज न थाईए, एवु ध्यान पण राखमू जोईए मित्रो आपने आपना आरोग्यनी बराबर कारजी लेता न थी ते विशेनी समझ आप तो पाठ जोईए पाठ ना लेखक गुणवंत भूशन लाल शाह छे तेमनो जन्म, बार, त्रण, ओगणी सो साड़ त्रीस ना रोज थायो हतो कार्डियोग्राम, रण तो लीला छम, विचारोना व्रुंदावन मा वगेरे तेमना नोध पात्र निबंध संग्र हो छे तेओ बीजा एवड उपरांत भारत सरकार ना पद्मश्री पुरसकार्थी सन्मानित थाया छे प्रस्तुत पाठ नो साहित्य प्रकार निबंध छे एक जमाना मा चीनना लोको गाम मा कोई मांदू पड़े तो दाक्तर ने सजा करता सेम्यूल बटलरे एक एवा आदर्ष समाजनी कल्पना करेली जेमा मांदा पड़नार मानस ने कैदनी सजा थाय बर्टाड रसेले एक निबंध मां भारे गम्मत करी छे कार खोटकाई पड़े तो एनो मालेक थोडोक शर्माए छे परन्तु मानस पोतानू शरीर खोटकाई तेनी वात बीजाओ आगल गवरव पूर्वक करे छे मानस पोतानाज शरीर साथे निर्दैता पूर्वक वर्ते छे भणेला लोकोपण खावा पिवामा अभणनी माफक वर्ते छे डोक्तरो पण पोताना आरोग्य अंगे क्यारेक दर्दी जेवाज बेदरकार जुवा मले छे वर्षो सुधी शरीर अपमानित थतु रहे छे खाटलामा पडेलू नानी उम्मरनू शरीर एतो अपमानो असहिय बनी गया प्यारे शरीर द्वारा शरू थयेलो सविनाय कानून भंग छे रदै रोगनो हुमलो कई मफतमा नथी मलतो ए माटे वर्षो सुधी मतवूं पडे छे शरीर ने पोटलू समझी ने कलाको सुधी ओफिस नी खुर्षी मा बैसाडी राखूं पडे छे अने गमे ते समय गमे तेवूं अने गमे तेटलूं खावूं पडे छे रदै रोगना हुमला वक्ते मानसने परसेवो वचूटी जाये छे जीवन मा कदी पन परसेवो नथी वड़यो तेथी शरीरे पोताना मालिकने करेलो एक क्रूर कटाक्ष गणाए रोग थया ते माटे सुखी लोको जे स्थुल साधना करे तेने बैठालू पणू कहवामा आवे छे आपना देशमा आवा साधकोनी संख्या ओछी न थी सविनै इटले विनै के विवेक साथे कानून भंग इटले काईदानो भंग अथवा काईदो तोडवो अने स्थुल एटले अहीं जाडूं अथवा मोटूं सविनै कानून भंग शब्दो लेखके शरीरे पाडेली हडताल माटे वाप्रया छे जेम अंग्रेजो सामे महात्मा गांधिये काईदानो विरोद कोईपन शस्त्रो वगर मूंगा मोय शरू करेलो तेम शरीर आपनी साथे मूंगा मोय अस्वस्त तानो विरोद करेचे बिमारीमा शरीर काम आपतू नथी एथी मन पण बेचेन बनेचे गांधी जीनो सविनाय कानून भंग आगल वत्तो गयो अने पची एक मूंगो विस्फोट थयो अंग्रेजो भारत छोडी गया आपनने आजादी मली एवूंज शरीर नी बाबत मा थाय चे तेनो सविनाय कानून भंग आगल जई विस्फोट करेचे हाट एटेक रूपे अने जीवन थी आजादी मली जाये चे होस्पिटल नी शोभा वधारवा शूं थाय शके घणा खरा खाटला खाली पड़ी रहे एज तो होस्पिटल नी खरी शोभा गणाये मानस न छुटके डॉक्टर पासे जाये तेमा कश्चूं खोटू न थी खरेखर्तो संपूर्ण पणे निरोगी होय तेवा मानस होये नियमित पणे डॉक्टर पासे जईने लोही, कार्डियोग्राम अने बीजी बाबतों नी चकासनी करावी लेवी जोईये ओतानू आरोग्य जलवाई रहे, ते माटेना सूचनो डॉक्टर पासे कोई फरियाद न होय, त्यारे मांगवा जोईये दातना डॉक्टर पासे कोई पन प्रकारनो दुखावो न होय, त्यारे समयान तरे जैयावूं जोईये डॉक्टर रोग्नी जालवनी माटे छे क्या आरोग्यनी, आ प्रश्ण डॉक्टरोनी कमाणी पर सीधो प्रहार करना रोचे ओपीडी मां कीडियारों उभ्राय एतो सभ्य गणाता समाजनी शरम छे अनाथाश्रम मां बाळकोनी अने घरडा घरमा वृद्धोनी संख्या वधे ए कई तंदुरस्त समाजनी निशानी न थी संकट समयनी साकल वारम वार्वपराय ते योग्य न थी काडियोग्राम इटले रदयना धबकारा आलेख तुं यंत्र प्रहार इटले हुमलो अने संकट इटले मुश्केली संकट समयनी साकल रेलवे मां मुसाफरी करनार सामान छुटी गयो ते थी आणी भरवानू रही गयो ते थी नास्तो लेवानू रही गयो ते थी आम वारम वार साकल खेंची ने त्रेन उभी रखावे, ते केटनू योग्य गणाए रेलवेनों काईदो इच चलावे पन नहीं शरीर माटे एज काईदो लागू पड़े छे छता शरीर माटे आपने डौक्टर रूपी साकल खेंचवा दोडी जईये छे प्रथम थी शरीर नी कालजी, आरोग्य नी कालजी राखता न थी संकट समय नी साकल नजीवा कारणों माटे वारम वार नौखेंचाए एज योग्य गणाए डौक्टर ने तावनी फरियाद करनारा दर्दियों ने काने आज काल बै शब्दो अचूक पड़े छे वाईरल इन्फेक्शन इटले मोकल नारना सरनामा वगर नूँ वीपी पारसल डौक्टर ने कई जना समझाए त्यारे आ बै शब्दो एनी मददे आवे छे डौक्टरोंनो एमा कोई जवाक न थी जे देश मां जाहेर आरोग्या आटलू पांगणू होए त्या ढगला बंद वस्ती मां जथा बंद महामारी होवा नीज ज्यां इंसान अने उकरडो अडखे पडखे मड़ी समझीने रहता होए यां होस्पिटलों पण गंदी होवा नी स्वच्च होस्पिटलों वधारे पड़ती मोंगी होई छे स्वच्च होस्पिटल मा लीला पाटिया पर सुन्दर लखान अवतरण होई छे जे थोड़े थोड़े दिवसे बदलातू रहे छे वाईरल इन्फेक्षन अंग्रेजी शब्दनो गुजराती अर्थ अती सूक्ष्म जन्तु वाळा रोगनो चेप अने पांगलूं इटले अशक्त अथवा नबढूं भारतनी प्रजामा गंद की प्रत्य जे सूग होवी जोईये ते जाजी जोवा मलती नथी गंद की आपणने बहु खलेल नथी पहुँचाडती गंद की नो आवो स्वीकार दुनियामा क्याए जोवा नहीं मले गंद की थी भारे खलेल पामनारा भारतना सवप्रथम साधू स्वामी विवेकानन दहता गरीबी अने गंद की वच्चेना बहन पणाने कारणे आपणी होस्पिटलों मा ढगला बंद दर्दियो बण बणता रहे छे वेद उपनिशद गीताना वार्षा अने वैभव अंगे गवरव लेनारी आपनी प्रजानों बहु मोटो वर्ग अभण छे आपने त्यां रोग नियम छे अने आरोग्य अपवाद छे सब्ब्य समाज मा एथी उल्टी परिस्थिती होवी जोईए गांधी जी मांदगी ने लगभग अपराद गणता अने पोतानी मांदगी ने तो आध्यात्मिक भूल तरीके जोता सूग इटले अरूची खलेल इटले अडचन अने अपवाद इटले रीत के नियम लागून नव पड़े इवूँ तमाकूना गुटका खानार ने सफरजन मोंगू पड़े छे सिगरेट ना धुमाडा काड़नार ने खजूर, अंजीर, आलू, के काजू, मोंगा पड़े छे नास्तामा तड़ेली वानगीज होई, फल होईज न शके लगनना रिसेप्षिन मा पार्टी आपनार यजमाननो प्रेमाल इरादो जमवा आवेला नर नारियोंना पेटनी हालत बगाडवानों होई एवो वहें पड़े एवी स्थिती छे, लोको बस खाधे राखे छे, पीधे राखे छे, अने जीविये राखे छे मादगीने खाटले घणू खरूतों वेडफाई चुकेलूं जीवन पड़ेलूं होई छे खासी वारम वार आवे तो एक कफ छूटों नथी पड़तों, परन्तु समझन छूटी पड़ी जाए छे रोगना मूल मा समझन साथे ना छूटा छेडा रहेला छे जी पोताना शरीर ने न समझे, ते वड़ी बीजाने शूँ समझे यजमान, इटले महमानोंनी महमान गती करनार खासी, इटले उद्रस अने समझन साथे ना छूटा छेडा इटले, समझननों अभाब अथवा अग्णयान रोगना मूल मा समझन साथे ना छूटा छेडा रहेला छे ओई पन रोगनु मूल अग्न्यान छे शुँ खावूं, यारे खावूं, किटलूं खावूं वगेरे विशेनी जानकारी न होई, तेने रोग थवानाज छे घणा लोकोने खबर होई छे शुँ खावूं, ने शुँ पीवूं छता, तेवा लोको पोताना मन पर काबू राखी शक्ता न थी दरेक व्यसनी ने खबर छे के व्यसन खराब छे छता, तेव व्यसन छोड़ी शक्ता न थी समझन साथेनो संबंध पूरो थई जाए त्यारे रोग साथे सगपन थाए छे मननी स्वच्छतानो शरीर नी तंदुरस्ती पर सीधो प्रभाव पड़े छे जेनू मन भांगी पड़े, तेनू शरीर पण भांगी पड़े छे मननी प्रसन्नता पाचन शक्तीने जाडवी लेनारी छे इर्षया, एसीडीटी वधारे एवो पूरो संभव छे मानसिक्तान बलड प्रेशर ने सली करे छे अतिशय चिन्ता, पेट ना अलसर ने खो आपे M बने पती-पतनी बच्चेनो संबंध बनने ना स्वास्थ्यने सीधी असर पहुँचाडे छे कितलाक परिवारों मा खड़-खड़ा ठास्य महीने एकवार पण सांभळवा नथी मलतू मानसे हसवानी एकपण तक छोडवी न जोईये मुंबईनी ट्रेन मा भजन मंड़ी धूम मचावे छे भजना नंद तान मा घटाडों करे छे प्रार्थनामा तान ने सखणी राखवानी अद्भुत ताकात रहेली छे सडी करवी रुढी प्रयोगनों अर्थ अटक चाड़ूं करवूं अने खो आपवी रुढी प्रयोगनों अर्थ काम बीजाने आपपूं थाए एसीडिटी एटले खटाश अथवा पित्त अने तान एटले तणाव अथवा मानसिक खेंच रामे ताड का नामनी भयंकर राक्षसी नो वद करेलो आपणे तान नामनी वासा वगर्नी चुडेल नो नाश करवानों छे दशेराना दिवसे रावण वद करवानी जरूर न थी परन्तु आपणा अहंकार नो वद करवानों छे अहंकार एक एवो रोक छे जे असंख्य परिवारोंने पजवे छे अने प्रजाले छे सरल व्यक्तीनू स्वास्थ्य सारू रहे एवी शक्यता प्रमाण मा वधारे रहे छे जे व्यक्ती दावपेचर में अने छल कपट मा राचे तेनू शरीर पण साव निरोगी न रही शके मननो मैलो होय तेवो आदमी घणू खरू शारीरिक तकलीफ वगर नो न होय शके अस्वच्य अने अस्वस्थ मन नशा तरफ जल्दी वड़े छे सिगारेटनो धुमाडो मननी बेचे नी नूज वायू स्वरूप गणाए क्यारेक धुम्रपान करना रो अने शराब सेवन करना रो मानस लांबू जिवी जाए त्यारे लोको एक कुतर्क चलावे छे जेम जिववू होय तेम जिवो फलाना भाईने सिगारेट पीवाथी शून उकसान थयू एक स्त्रीनो फोटो अखबारों मा चपायो 157 वर्षनी एस्त्री धुम्रपान करी रही हती तेने मुलाकात मा जणाव्यूं के हवे तेने सिगारेट पनी संख्या गटाडी काडी चे आवा दाखला बने तेथी धुम्रपान चालू राखूं ए घरडो तरक छे वद इटले हत्या अने प्रजालवूंनो अर्थ सलगावूं थाए दाव पेच रमवा, रुडी प्रयोग नो अर्थ कावा दावा करवा, चल कपट मा राचवूं नो अर्थ छेतरवा मा व्यस्त रहवूं अने मनना मैला होवूं रुडी प्रयोग नो अर्थ खराब दानतना होवूं थाई प्रत्येक मानस ने मा, बहन, भाभी, पिता, मित्र के पत्नी तरफ थी भरपूर स्नेह मड़ी रहे तो कदाज शराबनी जरूर नहीं पड़े हजी आपने त्यां प्रेम नो उपचार तरीके स्वीकार नथी थयो लव थेरापी माटे होस्पिटल के साइकेट्रिस्ट पासे जबून पड़े भर्यो भर्यो प्रेमाल परिवार तन अने मनना आरोग्य माटे नी पुर्व शरत छे जीवन वीमो जरूरी छे परन्तु जीवन श्रद्धा एथी ये वधारे जरूरी छे एमा समर पण एज रोकाण अने स्नेह एज डिविडंड मानदा पड़वानू आपने मानिये तिटलू सहलू न थी उपचार इटले इलाज लव थेरापी इटले प्रेम द्वारा करातो इलाज साइकाइट्रिस्ट इटले मनो चिकित सक पूर्व शरत एटले पहले थी करेलो ठराव रोकाण एटले कोई कम्पनी मा मूडी रोकवी अने डिविडंड एटले कम्पनी ना शेर देट अपातू व्याज प्रण चार वाक्यमा उत्तर लखो प्रश्ण एक लेखक रदय रोग ना हुमला विशे शुँ जणावे छे उत्तर लेखक रदय रोग ना हुमला विशे जणावे छे के रदय रोग नो हुमलो आववानु कारण मानस पोताना शरीर ने पोटलू समझी कलाको सुधी ओफिस मा बैसी ने काम कर्या करे छे તેને કારણે તેને ગમે તે સમે ગમે તેટલુ ખાવુ પડે છે ઉમ્લો આવે ત્યારે માણસને પરસેવો છુટવા માડે છે જીવનમાં ક્યારે પરસેવો નથિવળ તો હતો તેથી શરીરે પોતાના માલેકને કરેલો એ ક્રૂર કટાક્ષ ગણાયે પ્રશ્ણ 2. લેખક કઈ બાબતોને તંદુરસ્ત સમાજની મર્યાદ આઓ ગણાવે છે ઉતર કીડ્યારાની જેમ ઓપીડી પુષકળ દર્દીઓ થી ઉભ્રાય એ સભ્ય સમાજની મર્યાદા છે અના થાશ્રમાં બાળા કોની અને ઘરડા ઘરમાં વૃધ્દોની સંખ્યાવધે એ પણ તંદુરસ્ત સમાજની પડે છે સિગારેટ ના ધુમાડા કાડનારને ખજૂર અનજીર બદામ કે કાજુ મોંગા પડે છે નાસ્તા માં તળેલ જો ભર્યો ભર્યો પ્રેમાળ પરીવાર હોય તો તન અને મણનું આરોગ્ય જળવાય છે જીવન વીમો ઉતાર વો જરૂરી છે પણ એથીએ વિશેશ જીવનમાં શધધા જરૂરી છે એમા સમભાવ રૂપી રોકાણ કરવામાં આવે તો સ્નેહ રૂપી ડિવિડંડ મળતુ રહે આવું બને તો માંદા પડવાનું આપણે માનીએ તેટ્નું સેલુનથી પ્ન પાંચ લેખ કે સૂચવેલા સામાજીક જાગ્રુતી અંગે કેવા પગલા લેવા તેના કેતલાક સૂચા નો કર્યા છે પ્રજા માં મોટા પાએ મહામારી જેવા રોગ ન ફેલાય ઇમાટે સૌ પ્રથમ હોસ્પિટલ માં સ્વચ્ચતા અને ગંદ કી છે આ વાત પ્રજા સમજે એવી પરિસ્થિતી સમાજે ઉભી કરવી જોઈયે સાત આઠ વાક્યમાં ઉતર લખો પ્રશ્ણ 1 આરોગ્યની જાળવણી માટે ના લેખકના વિચારો તમારા શબ્દોમાં લખો કારણે રોગ ન ફેલાય એમાટે ઓતાની આસપાસનો વિસ્તાર સ્વચ્છ રાખો જોઈએ તમાકુના ગુટકા સિગારેટ વગેરે વ્યસનોથી દૂર રેહમું જોઈએ કેમકે એની સીધી અસર આરોગ્ય પર પડે છે કોઈના લગ્ણના રેસેપ્શન માં જઈએ ક્યારે પેટ ન બગડે એમાટે ખાવા માં સઈયમ રાખો જરુરી છે મનની સ્થતાનો શરીરની તંદુરસ્તિ બર સીધો પ્રભાવ પડે છે કેમ કે મનની પ્રસંનતા પાચણ શક્તિને જાળવે છે માણસે હસ્વાની ટેવ પાડવી જોઈએ ભજના નંદ અને પ્રારથ નાથી તાણ ઓચી થાય છે જીવનમાં દાવ પેચ રમવાથી એ છળ કપટ કરવાથી પણ શરીર સ્વસ્થ રહતુ નથી એ નાથી દૂર રેહું જરૂરી છે આરોગ્યની જાળવણી માટેનો અકસીર ઉપાય લવ થેર્પી છે પ્રશ્ણ 2 મનની સ્વસ્થતાનો શરીરની તંદુરસ્તી પર સીધો પ્રભાવ પડે છે એમ લેખક શા માટે કહે છે ઉતર મનની સ્થતાનો શરીરની તંદુરસ્તી પર સીધો પ્રભાવ પડે છે એમ લેખક કહે છે કારણ કે માણસનું મન ભાંગી પડવાથી તેની સીધી અસર તેના શરીર પડે છે મનની પ્રસનતા પાચન શક્તી ને જાળવે છે જારે ઈર્ષ્યા કરવાથી એસી ડીટી વધી શકે છે માંસીક તાણથી બલડ પ્રેશરની બિમારી આવે છે અતિશય ચિંતા કરવાથી પેટમાં અલ્સર થાય છે પતી પતની બચ્ચેના સંબંધમાં તાણાવે તો બંનેના સ્વાસ્થ્ય પર એની સીધી અસર પડે છે અહંકાર દાવપેજ છળ કપટ જેવા દૂશણો થી પણ શરીર સ્વસ્થ રેતુ નથી નશો ધુમ્રપાન શરાબનું સેવન વગેરે વ્યસનો પણ શરીરની તંદુરસ્તિને નુકસાન પહંચાડે છે પ્રવરુતી તમા કુના વ્યસંથી થતા મ્રુત્યુ વિશે આકડા કીય માહીતી એકત્ર કરો પ્રિમાળ પરિવાર વિશે તમારા વિચારો જણાવો પરચ્તં અનેં ગિં કર ચ્ંળ કરા ણાંઞં માહં ગગા કરહે અહનદા કરહ iorા